गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम करेंगे क्लास टेंथ की मैथ्स चैप्टर थर्टीन, पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन, प्रश्नावली तेरह दशमलव एक, question number four, five and six. तो शुरू करते हैं question number four. Question number four में है बच्चों, भुजा सात सेंटीमीटर वाले एक घनाकार ब्लॉक के ऊपर एक अर्धगोला रखा हुआ है। जैसा आप आकृति में देख रहे हैं कि हमारे पास क्या है, एक घनाकार ब्लॉक है। ब्लॉक ना ऐसे लकड़ी का टुकड़ा वगैरह ऐसा समझ लीजिए आप, घनाकार जिसकी सारी भुजाएँ क्या हैं, बराबर हैं। उसके ऊपर हमने ठीक एक अर्धगोला रखा हुआ है। अर्धगोले का अधिकतम व्यास क्या हो सकता है, ये कह रहा है कि मैक्सिमम डायमीटर क्या हो सकती है अर्धगोले की। देखो जब वो उसको फुली कवर करेगा, ब्लॉक को पूरा कवर करेगा, है ना, यानी कि जो ब्लॉक का एक किनारा होगा वही उसका क्या हो जाएगा, डायमीटर हो जाएगा, ठीक है। और अगला पार्ट है इसमें, इस प्रकार बने ठोस का पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। जो इस प्रकार से हमारे पास एक ठोस आकृति बन रही है, हमें इसका क्या ज्ञात करना है, पृष्ठीय क्षेत्रफल। तो यहाँ पे देखिए आप, घनाकार ब्लॉक का एक किनारा जो है वो सात सेंटीमीटर वाला है, ये हमें क्वेश्चन में दिया है। तो जो इसका अधिकतम व्यास होगा वो सात सेंटीमीटर ही होगा, ठीक है, क्योंकि उसको पूरा कवर करेगा। तो अधिकतम जब पूरा कवर करेगा यानी कि मैक्सिमम उसको कवर कर रहा है, उसकी भुजा को कवर कर पा रहा है, तो वही उसका क्या हो जाएगा, अधिकतम व्यास हो जाएगा। और अगला पार्ट है हमें हमें ज्ञात करना है कि इस प्रकार बने ठोस का पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो जो ठोस का पृष्ठीय क्षेत्रफल होगा वो क्या होगा, देखो एक तो इसमें आएगा पृष्ठीय क्षेत्रफल, यानी कि हमें बाहर बाहर का निकालना है, यानी कि घनाकार ब्लॉक का पृष्ठीय क्षेत्रफल होगा एक इसमें, प्लस एक इसमें आपको दूसरी आकृति क्या दिख रही है, अर्धगोले का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल होगा। और माइनस हमने क्या करना है, माइनस क्या करेंगे हम इसमें, अर्धगोले से ढके एक वृत्त का क्षेत्रफल, ये वाली लाइन, अर्धगोले से ढके एक वृत्त का क्षेत्रफल, ये हमें माइनस करना है। क्यों? क्योंकि ये तो इस पोर्शन में आ चुका है, ब्लॉक के वक्र पृष्ठ पृष्ठीय क्षेत्रफल में आ चुका है, और फिर ये अर्ध उसमें भी आ रहा है दोबारा दोबारा, तो एक ही चीज़ को हम दो बार नहीं ले सकते हैं, ठीक है। तो हमने क्या करा है, फिर उस वाले पोर्शन को माइनस कर दिया जो दोनों में कॉमन आ रहा था, यानी कि घनाकार ब्लॉक के वक्र पृष्ठ में भी आ रहा था और अर्धगोले के वक्र पृष्ठ में भी आ रहा था, ठीक है। तो उस पोर्शन को हम क्या कर लेंगे, यहाँ से माइनस कर लेंगे, यानी कि जो घनाकार ब्लॉक का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल होता है वो क्या होता है, सिक्स ए स्क्वायर, फिर प्लस अर्धगोले का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल क्या होता है, टू पाई आर स्क्वायर, और जो बीच में वृत्त बन रहा है उसका क्या हो जाएगा, माइनस पाई आर स्क्वायर. तो यानी कि सिक्स ए स्क्वायर तो अपनी जगह में वैसे रहेगा, टू पाई आर स्क्वायर में से पाई आर स्क्वायर गया तो ये क्या हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर हो जाएगा। अब सारी वैल्यूज़ आप लगा लीजिए इसमें, ये हो जाएगा आपके पास सिक्स, ए की जगह में क्या है सेवन, क्योंकि ए क्या है घनाकार ब्लॉक की एक भुजा है, तो सेवन का स्क्वायर प्लस पाई की जगह में बाईस बटे सात और आर क्या है? त्रिज्या। जब व्यास आपके पास सात है तो त्रिज्या क्या होनी चाहिए थी? सात बटे दो। तो बाईस बटे सात गुणा सात बटे दो गुणा सात बटे दो यहाँ तक हमने कर लिया है। इसको सॉल्व करेंगे। ये आ जाएगा सेवन सेवन जब फोर्टी नाइन फोर्टी नाइन को सिक्स से मल्टीप्लाई किया, टू नाइन्टी फोर प्लस यहाँ पे इनको कैंसिल आउट किया, दो से बाईस को काटा, ग्यारह टाइम से कटा, सेवन से सेवन को काट दिया, ये seventy seven, eleven into seven seven, seventy seven बचा अपॉन टू, ठीक है। तो two ninety four plus two का डिवाइड करा हमने सेवेंटी सेवन में तो थर्टी एट पॉइंट फाइव आ गया, दोनों को ऐड करा तो ये आ गया three thirty two point five centimetre square, ये आपके पास आंसर इसका हो जाएगा। फिर फिर बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, क्वेश्चन नंबर फाइव, ये भी उसी टाइप का क्वेश्चन है। इसमें ये है बच्चों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। ये ये है कि एक घनाकार ब्लॉक के एक फलक को अंदर की ओर से काटकर एक अर्धगोलाकार गड्ढा इस प्रकार बनाया गया है कि अर्धगोले का व्यास घन के एक किनारे के बराबर है। जो इसमें अर्धगोले का व्यास है वो घन के एक किनारे के बराबर है, ठीक है। तो शेष बचे ठोस का पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। हमें जो जब हमने इस अर्धगोला हटा लिया है घनाकार ब्लॉक से, अर्धगोलाकार गड्ढा हमने इससे हटा दिया है खोद करके, तो ये जो ठोस बच रहा है, ठीक है, वो उसका पृष्ठीय क्षेत्रफल आपको ज्ञात करना है। इसमें आपको कोई भी मेजरमेंट्स नहीं दिए हैं कि इतने सेंटीमीटर इतना, हम इसमें अपनी तरफ से मान के करेंगे कि माना अर्धगोले का जो व्यास है, अर्धगोले का व्यास हमने डायमीटर डी को ले लिया, स्मॉल डी बराबर मान लिया हमने कि एल सेंटीमीटर है, एल एल इकाई है, कुछ भी आप एल यूनिट या कुछ भी ले सकते हैं। मैंने सेंटीमीटर में मान लिया, आप कुछ भी मान सकते हैं, ठीक है, मीटर में मान सकते हैं, मैंने एल सेंटीमीटर मान लिया। तो जो अर्धगोले की जो त्रिज्या हो जाएगी आर, वो क्या हो जाएगी, एल अपॉन टू हो जाएगी, सिंपल है। और घन का जो एक किनारा है वो क्या है, जो घन का एक किनारा है, जो साइड इसकी ए है, वो क्या है, उसके डायमीटर के ही बराबर होगी, क्योंकि उसको पूरा कैप्चर कर रही है, तो ए इक्वल्स टू एल आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि हमें क्वेश्चन में दिया भी है कि घन का किनारा अर्धगोले के व्यास के बराबर है। तो जो ये शेष बच रहा है, शेष बचे ठोस का पृष्ठीय क्षेत्रफल जो शेष बच रहा है वो क्या हो जाएगा, घनाकार ब्लॉक का क्षेत्रफल लेंगे, घनाकार ब्लॉक का क्षेत्रफल लेंगे प्लस अर्धगोले का क्षेत्रफल लेंगे, और वही चीज़ हम माइनस करेंगे जो चीज़ दोनों में कॉमन आ रही है। दोनों दोनों में कॉमन कौन सी चीज़ आ रही थी, देखो अर्धगोले में भी ऊपर एक वृत्त बन रहा है वाला पोर्शन, और इसमें भी जब हम घना घनाकार ब्लॉक ले रहे थे तो उसमें भी ये वाला बन रहा था पोर्शन, क्योंकि हट रहा था हम तो इसको एक ही बार इंक्लूड करेंगे, तो इसलिए हम इसको क्या कर रहे हैं यहाँ पे माइनस कर रहे हैं। तो माइनस अर्धगोले से ढके हुए एक वृत्त का क्षेत्रफल, तो घनाकार ब्लॉक का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, सिक्स ए स्क्वायर फिर प्लस अर्धगोले का क्षेत्रफल क्या हो जाता है, टू पाई आर स्क्वायर, ठीक है, का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है, टू पाई आर स्क्वायर, और अर्धगोले का क्या हो जाता है, पाई आर स्क्वायर. इसको सॉल्व करा, six A square plus pi r square, सारी वैल्यूज इसमें लगा दी। सिक्स की जगह में सिक्स है, ए की जगह में मैंने क्या ले लिया है, एल, क्योंकि उसकी एक भुजा किसके बराबर है, एल सेंटीमीटर के बराबर है। एल स्क्वायर प्लस पाई की जगह में पाई, फिर आर की जगह में जो त्रिज्या है वो एल अपॉन टू हो जाएगी, एल अपॉन टू का स्क्वायर। इसको आप सॉल्व करेंगे, six L square plus pi L square upon four, यहाँ पे एलसीएम ले लिया, twenty four L square plus pi L square upon four, इसको सॉल्व किया, वन अपॉन फोर मैंने ऐसे बाहर कर लिया, ये ट्वेंटी फोर प्लस पाई और एल स्क्वायर भी क्या कर लिया, बाहर कर लिया, आपके पास इतना आ जाएगा। आप सेंटीमीटर स्क्वायर लें या वर्ग इकाई लिखें, बात एक ही है। मैं कुछ भी आप मीट मतलब हमने एक यूनिट डिसाइड करी है कि हमने क्वेश्चन मान लिया सेंटीमीटर में ले लिया है, तो इसलिए ऐसा हो लिखा, ठीक है, सिंपल है। फिर करते हैं next question, question number six. दवा का जो एक कैप्सूल है एक बेलन के आकार का है, यहाँ आप देख रहे हैं आकृति में, जिसके दोनों सिरों पर एक एक अर्धगोला लगा हुआ है, ठीक है। आकृति 13.10 ये आपको दी है, आप इसमें देख सकते हैं, ये है आकृति। और पूरे कैप्सूल की लंबाई जो है 14 सेंटीमीटर आप देख रहे हैं क्वेश्चन में, और जो उसका व्यास है डायमीटर वो 5 सेंटीमीटर है, तो इसका पृष्ठीय क्षेत्रफल आपको निकालना है। तो यहाँ पर आप देखेंगे, हम इस चित्र को थोड़ा मॉडिफाई कर लेते हैं, आपको बुक में इस टाइप से दिया है, मैंने इसको मॉडिफाई करके ऐसा बनाया है। देखो ये कैप्सूल है, इसके किनारे दो अर्धगोले लगे हैं, ये देख रहे होंगे आप, कटोरे नुमा मैंने यहाँ पे बनाए हैं अर्धगोले। और इसका जो व्यास था वो कितना दे रखा आपको, फाइव सेंटीमीटर, तो त्रिज्या कितनी हो जाएगी, जब व्यास फाइव सेंटीमीटर है तो पाँच बटे दो, इधर पाँच बटे दो भी इधर त्रिज्या, इस अर्धगोले की भी और इस अर्धगोले की भी पाँच बटे दो त्रिज्या, ठीक है। तो यहाँ पे हमें व्यास पाँच सेंटीमीटर दिया है, अर्धगोले की त्रिज्या पाँच बटे ये दो आ गई है। अब जो बेलन की कुल ऊंचाई है, बेलन की हमें कैप्सूल की जो पूरी ऊंचाई दे रखी है वो कितनी दे रखी है, फोर्टीन मिलीमीटर दे रखी है, ठीक है, ये fourteen M M, M M में है क्वेश्चन, मैंने सेंटीमीटर बोला, मिलीमीटर में है, ठीक है। तो जो हमें केवल बेलन की ऊंचाई देखनी है, तो बेलन कितना कहाँ से कहाँ तक है, यहाँ से लेकर के यहाँ तक है केवल बेलन। तो आप देखिए एच बराबर fourteen M M minus minus क्या हो जाएगा, टू are. To are क्यों कर रहे हैं, क्योंकि इसमें दो त्रिज्याएं हैं और यही त्रिज्याएं क्या हो जाती हैं, इनको अगर मैं ये बढ़ाऊँ तो यही इसकी लंबाई हो जाती हैं, तो माइनस टू are, तो एक आर की वैल्यू क्या है, फाइव बटे दो यानी कि ढाई, तो दो की कितनी हो जाएगी पाँच, तो fourteen M M minus five M M यानी कि नाइन एम एम ये हो जाएगा। तो कैप्सूल का जो पृष्ठीय क्षेत्रफल आएगा वो आएगा आपके पास, यानी कि दो अर्धगोलों का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, इसमें दो अर्धगोले बने हैं, एक इस किनारे एक इस किनारे, प्लस बीच में क्या है एक बेलन है, प्लस बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल। तो सारी वैल्यूज आप इसमें लगाइए, ये हो जाएगा बराबर टू इंटू एक अर्धगोले का क्या होता है? टू पाई आर स्क्वायर होता है तो दो का क्या हो जाएगा? Two into pi r square plus बेलन का वक्र पृष्ठ क्या होता है? टू पाई आर एच। इसमें सारी वैल्यूज़ लगाई हमने, टू पाई आर मैंने कॉमन कर लिया, अंदर क्या रह गया? टू आर प्लस एच। सारी वैल्यू जिसमें पुट करो, टू की जगह में टू, पाई की जगह में बाईस बटे सात, आर की जगह में पाँच बटे दो, फिर टू आर की वैल्यू क्या है? पाँच है, यहाँ पे फाइव कर ली है, और एच की वैल्यू क्या आ गई? नाइन। सारी वैल्यूज़ आप सॉल्व करेगा, ये आएगा आपका लास्ट में two twenty M M square. ठीक है, तो ये बहुत ही सिंपल से क्वेश्चन हैं, अच्छे क्वेश्चन हैं, आप इनको एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा।